Hello friends, welcome to Chawla Mantra YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि hp tet के लिए आपको दो चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या पढ़नी है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और जिन्होंने hp tet देना है उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो पूरी वीडियो देखेगा अंत तक। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। और जो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप रहेगा आपका solve previous year question paper, ठीक है। तो मैं सबसे पहले आपको बता देती हूँ कि जिनको hp tet के प्रीवियस 10 सालों के ओल्ड क्वेश्चन पेपर जो रहते हैं विद ऑफिशियल आंसर की के साथ चाहिए, आर्ट्स हो गया, मेडिकल, नॉन मेडिकल, जिसका भी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ प्रीवियस दस से दस साल क्वेश्चन पेपर की, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जो hp tet की एग्जाम की तैयारी कर चुके हैं तो क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी आपके hp TET previous year question paper रहेंगे वो आपको लेने हैं और सोल्व करने हैं एक एक करके, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसे फ्रेंड्स जब आप सोल्व करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपकी hp tet की तैयारी कहाँ तक है, हो गई है पूरी या अधूरी है। तो आपको उन उससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी कि आपको क्या और पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। और सबसे बढ़िया, जिन्होंने hp tet exam की तैयारी शुरू करनी है तो उनको फ्रेंड्स सबसे पहले क्या करना चाहिए कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठाने चाहिए और सोल्व करने चाहिए। और उसके बाद फ्रेंड्स जब आप प्रीवियस ईयर के बाद hp tet exam की बुक से तैयारी करेंगे तब आपको पता लग जाएगा कि आपको क्या पढ़ना पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। hp tet exam में आखिरकार आता क्या है आपको पता लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, फोकस ऑन थ्री सब्जेक्ट। तो इसमें क्या है फ्रेंड्स, जैसे आपको पता है मैं यहाँ पे आर्ट्स, आर्ट्स का, आर्ट्स की बात करूँगी और यहाँ पे आपका नॉन मेडिकल, मेडिकल जो भी रहता है वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे फ्रेंड्स जैसे आपको पता है कि जैसे फर्स्ट जो आपका है, फर्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, जैसे आपको पता है कि एक सब्जेक्ट आता तीस नंबर का, दूसरा तीस का, तीसरा भी तीस का और एक आता साठ नंबर का। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, नाइन्टी नंबर पेट लेके चलना है कि इतना तो हमने ए टू जेड कन्फर्म करके पढ़ के जाना है, ठीक है। तो इसमें फ्रेंड्स क्या रहेगा आपका, जैसे हम आर्ट्स का देखते हैं तो तीस नंबर का आपका रहेगा child psychology and development pedagogy teaching learning, ये आती है तीस नंबर की। तीस नंबर का आपका आएगा H P G K current affair environment studies, तीस का ये होगा। और लास्ट है तीस का आपका इंग्लिश ग्रामर, ठीक है, ये हो गया आपके तीस तीस के। वो साठ का रहता है फ्रेंड्स आपका सोशल स्टडी, सोशल स्टडी रहता है साठ नंबर का। तो फ्रेंड्स ये जो साठ नंबर वाला है ये आपको सबसे लास्ट में पकड़ना है, जब आपके यहाँ पे नब्बे नंबर कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। पहले आपको ये तीस तीस नंबर वाले कंप्लीट कर लेने हैं। जब आपकी ये नब्बे नंबर कंप्लीट हो जाएंगे, यानी कि आपकी नब्बे नंबर की पूरी तैयारी हो, हो जाएगी, तो उसके बाद आपको फ्रेंड्स आपका सोशल स्टडी पकड़ना है, ठीक है।
तो इस हिसाब से आपको hp tet exam की तैयारी करनी है, ठीक है। अगर फ्रेंड्स किसी का कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं कमेंट में रिप्लाई कर दूंगी। और फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने पहले बताया कि प्रीवियस ईयर का काफ़ी ज़्यादा रोल रहता है, ठीक है, एग्ज़ाम के लिए। तो जिनको भी hp tet exam के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, hp tet arts हो गया, मेडिकल नॉन मेडिकल सभी का, तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बाय फ्रेंड्स, टेक केयर, जल्द ही मिलेंगे नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ।